Hello guys, welcome back to my channel. स्वागत है आपका मेरी आज की इस नई वीडियो में। सो, आज हम आपके लिए लेके आए हैं mahindra scorpio का S9 variant. बात करेंगे गाड़ी के complete interior, exterior and on road price के बारे में। बट उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे आगे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले गाड़ी के ओवरऑल डायमेंशन से। सो गाड़ी की जो ओवरऑल डायमेंशन है वो आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर, वो भी विद कंपैरिजन। गाड़ी का जो ऑन पेपर ग्राउंड क्लियरेंस बताया गया है वो है 180 mm, बट एक्चुअल में गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस है 210 mm का। स्कॉर्पियो आती है 2.2 लीटर एमहॉक डीजल इंजन के साथ में, जो जनरेट करता है मैक्सिमम पावर 137 bhp की 3750 आरपीएम पर और जनरेट करता है मैक्सिमम टॉर्क 319 एनएम का 1500 आरपीएम पर। बात की जाए अगर स्कॉर्पियो की माइलेज की तो कंपनी क्लेम करती है माइलेज 15 kmpl की। Scorpio S9 ex showroom cost करता है 16.14 लाख और ऑन रोड कॉस्ट करता है 19.21 लाख approximately. अब बात कर लेते हैं गाड़ी के हेडलैम्प्स की, तो यहाँ पर आपको एलईडी डीआरएल्स मिल जाते हैं, साथ ही में आपको हेलोजन प्रोजेक्टर मिल जाएगा लो बीम के लिए एंड रिफ्लेक्टर लाइट मिल जाएगी हेलोजन में हाई बीम के लिए। नीचे की साइड आपको नॉर्मल हेलोजन फॉग लैम्प मिल जाएगी सिल्वर इंसर्ट्स के साथ। सेंटर में आपको महिंद्रा के लोगों के साथ में सिल्वर फिनिश जो है वो ग्रिल देखने के लिए मिलेगी, जो कि इन्वर्टेड डी कट ग्रिल आपको इसमें मिलती है एज यूजुअल जैसे पहले मिलती आ रही है स्कॉर्पियो में। सो ओवरऑल गाड़ी की जो लुक्स है फ्रंट से वो काफ़ी मस्कुलर लगती है। बात करूँ अगर इसके व्हील्स की तो यहाँ पर आपको स्टील रिम्स मिल जाते हैं और जो टायर का साइज है वो है two thirty five by sixty five R seventeen. Front में आपको मिलेंगे वेंटिलेटेड डिस्क ब्रेक और रियर में आपको मिल जाएंगे ड्रम ब्रेक। बॉडी कलर में आपको ओ आर वी एम मिलेगा जो कि इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है और इसी पर ही आपको यहाँ पर टर्निंग इंडिकेटर भी मिल जाते हैं इस वेरिएंट में। टॉप पर आपको यहाँ पर ब्लैक रूफ रेल्स मिल जाती हैं एंड जो ये रेन शेड्स देख रहे हैं आप, ये है एक एसेसरी का पार्ट है जो अलग से इंस्टॉल कराई गई हैं। तो करते हैं गाड़ी के डोर को ओपन और देखते हैं किस तरीके का डोर प्रोफाइल है स्कॉर्पियो का। सो यहाँ पर आपको कुछ इस कलर में, बेज कलर में देखने के लिए मिलेगा डोर प्रोफाइल। नीचे इस तरीके से डोर पॉकेट आपको मिल जाएगा। यहाँ पर वाटर बोतल रखने का स्पेस नहीं है। ऑल फोर पावर विंडोज़ के कंट्रोल आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, जो कि वन टच डाउन फंक्शन नहीं आता है इसमें, वन टच अप फंक्शन के साथ इसमें ड्राइवर सीट विंडो आपको मिल जाती है। वन स्पीकर की प्लेसमेंट आपको यहाँ देखने के लिए मिल जाएगी। फैब्रिक सीट्स आपको इस वेरिएंट में मिलती हैं। हाइट एडजस्टमेंट और आपको एट वे इलेक्ट्रिकली एडजस्ट आप इस सीट को कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से आप हाइट एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी अदर सीट्स को आप सिक्स वे मैनुअली एडजस्ट कर सकते हैं।
अगर मैं बात करूं इस गाड़ी के स्टीयरिंग व्हील की, तो यहाँ पर लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील आपको नहीं मिलता, नॉर्मल स्टीयरिंग व्हील मिलता है, जिस पर आपको लेफ्ट साइड में जो है मीडिया कंट्रोल्स जो है वो देखने के लिए मिल जाएंगे। साथ ही में आपको कॉल कनेक्ट डिस्कनेक्ट का भी बटन आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। वहीं पर राइट साइड में आपको Cruise Control के मोड यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे। इस तरीके से दिखता है गाड़ी का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। तो सबसे पहले गाड़ी को ऑन कर लेते हैं। कुछ इस तरीके से ओपन होती है गाड़ी की की, फोल्डेबल की आपको यहाँ पर मिल जाती है स्कॉर्पियो के साथ। इसको लगाते हैं और करते हैं गाड़ी का इग्निशन ऑन। फर्स्ट रोटेशन पर गाड़ी का जो है म्यूजिक सिस्टम है वो ऑन हो जाता है, वेलकम साउंड के साथ आता है और स्क्रीन पर महिंद्रा का जो है लोगो वो वेलकम नोट के साथ आ जाता है। उसके बाद करते हैं गाड़ी के इग्निशन को ऑन एंड कुछ इस तरीके का दिखता है गाड़ी का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। इसमें डिजिटल एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको मिल जाता है जो शो करता है average fuel consumption, average speed, distance to empty, clock, gear indicator and shift indicator. Centre में आपको मिल जाता है यहाँ पर integrated touch screen infotainment system जो कि आता है फोर स्पीकर्स के साथ में, जो सपोर्ट करता है Android Auto and Apple CarPlay को। और साथ ही में एक्स्ट्रा फीचर्स जो आपको इसमें मिल जाते हैं वो हैं यूएसबी, ऑक्स, ब्लूटूथ जैसे फीचर्स जो इसके साथ अच्छे से कंपेटेबल हैं। इसकी मुझे एक कमी ये लगी कि इसमें जीपीएस नेविगेशन अभी भी मिसिंग है। नीचे की साइड आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाएगा। कुछ इस तरीके के यहाँ पर आपको एसी वेंट्स मिलेंगे। सेंटर में आपको एयर थ्रो कंट्रोल भी यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। सो ओवरऑल जो कैबिन की इल्यूमिनेशन है वो पूरे एक्वा कलर में दी गई है, जो गाड़ी के इंटीरियर्स को और भी प्रीमियम फील देता है। स्टीयरिंग के राइट साइड में आपको यहाँ पर ORVM के कंट्रोल के लिए बटन देखने के लिए मिल जाएगा एंड साथ ही में आपको headlight leveller, fuel lid opener और रियर डिफोगर का बटन भी यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। नीचे की साइड आपको थ्री पैडल्स मिलेंगे, साथ ही में आपको डेड पैडल भी इसमें प्रोवाइड कराया गया है। राइट साइड में हेडलाइट कंट्रोल और लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पर वाइपर कंट्रोल के लिए नॉब देखने के लिए मिल जाएंगे। बात करूँ अगर डैशबोर्ड की प्लास्टिक क्वालिटी की, तो यहाँ पर ना ज़्यादा हार्ड है ना ज़्यादा सॉफ्ट है, एवरेज प्लास्टिक क्वालिटी यहाँ पर यूज़ की गई है। कुछ इस तरीके के यहाँ पर आपको ग्लव बॉक्स मिल जाता है जो कि नॉर्मल ग्लव बॉक्स है, ना ही इसमें कोई लाइट है ना ही कूल्ड ग्लव बॉक्स यहाँ पर आपको मिलता है। ओवरऑल कैबिन जो है वो काफ़ी स्पेशियस है। ऊपर की साइड आपको यहाँ पर सनग्लास होल्डर मिल जाएगा। इस तरीके का ड्राइवर साइड सनशेड दिखेगा और जो पैसेंजर सनशेड है उस पर आपको वैनिटी मिरर भी मिल जाएगा इस वेरिएंट में। ड्राइवर साइड आर्मरेस्ट के ठीक ऊपर आपको यहाँ पर कैबिन लैंप प्रोवाइड कराया गया है जो कि येलो लाइट में है। कुछ इस तरीके से आप इस लाइट को ऑन कर सकते हैं जो कि स्लाइडिंग फीचर्स के साथ आता है। आप इसको ज़रूरत पड़ने पर आगे या फिर पीछे कर सकते हैं कुछ इस तरीके से, जैसे भी आपको ज़रूरत है। बात करूं अगर मैं सेंटर कंसोल की, तो आगे की साइड सेंटर कंसोल में आपको यहां पर थोड़ा सा स्पेस दिया जाएगा जिसमें आप अपने टिकट्स वगैरह या फिर कुछ एक पेपर्स वगैरह रख सकते हैं। साथ ही में 12 वोल्ट का सॉकेट यहां पर मिल जाएगा। 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन आपको यहां पर मिल जाएगा जो कि कोई भी लेदर रैप्ड वगैरह नहीं है। थोड़ा सा स्पेस आपको यहाँ पर दिखेगा और यहाँ पर आपको दो कप होल्डर जो है वो मिल जाएंगे। चलिए अब गाड़ी के पीछे चलते हैं और देखते हैं गाड़ी के मिडल रो का सीट प्रोफाइल किस तरीके से है।
रियर डोर की अगर मैं बात करूं तो सेंटर में आपको यहां पर ब्लैक कलर में ग्रैब हैंडल देखने के लिए मिल जाएगा, पावर विंडो का कंट्रोल यहां पर मिल जाएगा। वन लीटर बॉटल रखने के लिए आपको यहां पर स्पेस दिया गया है। अब अगर मैं बात करूं मिडल रो की सीट्स की, तो यहाँ पर आपको बेंच टाइप सीट मिलती है जो कि कंप्लीट फोल्ड होती है। सिक्सटी फोर्टी का रेशियो आपको यहाँ पर अवेलेबल नहीं कराया गया। एक बात और मैं आपको बता दूं कि गाड़ी की जो फ्रंट सीट है उसमें आपको इंटीग्रेटेड फोल्डेबल आर्मरेस्ट मिल जाता है, इसीलिए आपको यहाँ पर सेंटर में आर्मरेस्ट अवेलेबल नहीं कराया जाता। एंड कुछ इस तरीके से दिखता है गाड़ी का डैशबोर्ड मिडल रो से। वहीं पर मिडल रो में आपको यहाँ पर दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं एंड कुछ इस तरीके से दिखता है गाड़ी का third row profile middle seat से। तो चलिए चलते हैं गाड़ी के रियर में और देखते हैं गाड़ी का रियर प्रोफाइल कैसा है। सो, कुछ इस तरीके से दिखता है स्कॉर्पियो का rear profile. LED tail lamps आपको यहाँ पर मिल जाती हैं एंड साथ ही में यहाँ पर आपको scorpio S9 की बैजिंग देखने के लिए मिल जाएगी। नीचे की साइड आपको माइक्रो हाइब्रिड की बैजिंग देखने के लिए मिल जाएगी जो कि एनहेंस करती है आपकी स्कॉर्पियो की माइलेज को। रिवर्स पार्किंग कैमरा आपको इस वेरिएंट में नहीं मिलता, बट आपको दो पार्किंग सेंसर जरूर मिल जाते हैं। साथ ही में फुट स्टेप मिल जाता है आपको जो हेल्प करता है ईजिली ऊपर चढ़ने में। कुछ इस तरीके से आपको दोनों साइड्स यहाँ पर ग्लास एंड मैट फिनिशिंग में डिज़ाइन देखने के लिए मिल जाएगा जो कि गाड़ी के रियर प्रोफाइल को और भी ज़्यादा इन्हेंस कर देता है। डोर ओपन करने के बाद आपको मिलता है 460 लीटर्स का massive boot space and third row में आपको मिलती है जंप सीट्स। इनको कुछ इस तरीके से आप अनफोल्ड कर कर दोनों सीट्स को आप अपनी स्कॉर्पियो को कन्वर्ट कर सकते हैं सेवन सीटर स्कॉर्पियो में। अगर मैं बात करूं इस थर्ड रो की सीट्स के कंफर्ट का, तो ये ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं होती। स्पेशली अगर मैं बात करूं थाई सपोर्ट की, तो थाई सपोर्ट बिल्कुल एवरेज सा यहाँ पर दिया गया है, बट कभी कभार आप इनको यूज़ में लाकर सेवन सीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं। एंड कुछ इस तरीके से दिखता है गाड़ी का कंप्लीट इंटीरियर थर्ड रो से। अगर मैं बात करूं गाड़ी के बूट डोर प्रोफाइल के बारे में, तो यहां पर आपको दो स्पीकर की प्लेसमेंट देखने के लिए मिल जाती है। इसके साथ ही आपको गाड़ी में रियर डिफॉगर और रियर वाइपर भी अवेलेबल कराया गया है इस वेरिएंट में। स्कॉर्पियो आती है दो साल की वारंटी के साथ और पिछहत्तर हज़ार किलोमीटर की वारंटी के साथ, whichever is earlier. Scorpio available है फोर कलर ऑप्शन में, जो है Napoli black, molten red, desert silver और पर्ल वाइट में। सो गाइज, अगर मैं स्कॉर्पियो के ऑन रोड प्राइस की बात करूं तो स्कॉर्पियो का जो बेस वेरिएंट है वो कॉस्ट करता है 15.22 लैक्स ऑन रोड एंड वहीं पर टॉप वेरिएंट जो है वो कॉस्ट करता है 20.66 lakhs on road. And guys, एक बात मैं और आपको बता दूं कि बहुत ही जल्द स्कॉर्पियो एक नए अवतार में आने वाली है। डेट कंफर्म नहीं है, लेकिन मंथ ऑफ फरवरी या फिर मार्च 2022 में जो स्कॉर्पियो का नया अवतार है वो लॉन्च होने वाला है। एंड अगर आप स्कॉर्पियो के इस लुक को पसंद करते हैं तो आप इस ईयर एंड तक एक अच्छे खासे ऑफर्स में स्कॉर्पियो को बाय कर सकते हैं। लेकिन अगर आप वेट करना चाहते हैं, स्कॉर्पियो को बाय करना चाहते हैं नए अवतार में, तो आपको छः सात महीने का इंतज़ार करना पड़ेगा। बाकी सारी अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन प्रेस कर दीजिए एंड वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Thanks for watching, bye bye.